है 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 लोग एवरीवन माइम इज रहूल कुमर रमन इन दिस वीडियो आइविल इसकास अबाउट ऑक्सिडेशन रियक्षन रिड़क्षन डैट मिन्स रिडॉक्स रियक्षन तो लेट स्टार्ट तो सबसे पहले हम यह समझेंगे कि इस टॉपिक डैट मिन्स इसमें यह पूछा जाएगा कि कौन सा सब्स्टांस ऑक्सिडाइज हो रहा है इसमें और भी चीज़ें पूछे जाएंगे कि समें कौन सा सब्स्टांस ऑक्सिडाइजिंग एजेंट है तो इस तरह से अबजेक्टिव टैब या एलिमेंट ऑक्सिडाइज हो रहा या कौन स एलिमेंट या फॉर्मूला या सबस्टांस ऑक्सिडाइजिंग एजेंट है या फिर कौन सा सबस्टांस रिडूसिंग एजेंट है तो इस तरह से अब्जेक्टिव पूछ ले जाते हैं आपको भेरी साइप भेरी सॉट टाइप कोशन भी पूछ ले जाते हैं कि से कंफर्म हर एक साल कोशन से भी सिबोड में आते हैं तो इस तरह से हम अश्टार्ट करते हैं इसका डिटेल्स तो सबसे पहले इसमें समझेंगे ऑक्सीडीशन तो ऑक्सीडीशन देखे इसका एक ट्रीक है बस आप सिर्फ औक्सीडीशन का मतलब आप जान जाएंगे तो सारे छीजेंका मतलब आपासानी से समझ जाएंगे ठीक है सबको उलट करके सोच लेना है सिर एक को आप समझता है oxygen का मतलब होतां क्या है उक्सिटेशन एक प्रोसेस है एक reaction है मतलब कह सकते हैं क्छेक्सण ही है यह प्रोसेस है एक wedge कह Video और तो लौसोगा थिक है तो जब हैडोजन का लोस होगा है तो बस यही दो बात हैं आपको सिर्फ याद रखना है वाक्कि सारा आपने आप याद होते जाएगा देखिए कैसे तो पहले oxidation का थोड़ा detail समझते हैं कैसे तो जब आप जान चुके oxygen का gain होता है तो example से समझते हैं देखिए magnesium magnesium जो है magnesium ने oxygen को gain करके magnesium oxide बनाया that means यहाँ पर oxidation हो रहा है क्यों क्योंकि magnesium oxygen को gain करके magnesium oxide बना लिया तो इसमें oxidation हो रहा है समझ में आता है इसलिए कि अब इसमें oxygen का gain हो रहा है लेकिन oxidized कोन हुआ है तो magnesium हुआ है oxygen किया तो oxidized कोन हुआ magnesium हुआ लेकिन यह process क्या कहलाएगा oxidation कहलाएगा दिखिए hydrogen से समझते हैं loss of hydrogen hydrogen से यहां पर CH4 क्या हुआ है CH4 यहां पर hydrogen का loss करके carbon बन गया है ठीक है तो अब बताइए कि यहां पर CH4 carbon loss करके hydrogen loss करके carbon बना है तो यहां पर भी कह सकते हैं कि इस process में hydrogen का loss हुआ है तो यह process भी oxidation कहलाएगा अब आपको एक और एक्जांपल यहां से ले लेता है copper ने यहां पर oxygen को gain करके copper oxide बना लिया अब यहां पर कहेंगे को oxygen का gain हुआ है तो यह process oxidation कहलाएगा और copper oxidized हुआ है क्योंकि copper ने oxygen को gain किया है अब आगे समझते हैं इसका भी समझ सकते हैं the process in which substance gets oxidized clear substance get oxidized अब इसको एक छोटा से story से समाझते हैं मैं मालूँ आपका teacher आपको oxygen दिया हूँ यहनि आपको मैंने oxygen दिया तो आपने oxygen को gain किया यहनि आपने oxygen को accept किया तो आप में gain हुआ है oxygen का लेकिन मैंने आपको अपना oxygen आपको दिया है तो मेरा तो oxygen का loss हुआ है तो oxidation यहाँ पे किसका हुआ है आपका हुआ है यहनि आपने oxygen का gain किया मतलब आपका oxidation हुआ है तो उक्सिडाइजड होगे आप, है ना, आप होगे उक्सिडाइजड, लेकिन मैंने उक्सिजन आपको दिया, तो मैं उक्सिजन देने वाला एजेंट हुआ, यानि मैं हुआ ऐजिएंग एजेंट, तो एक ट्रीक याद रखेंगे, जिसका उक्सिडेशन होता है, वो खुद उक oxidizing agent आपका गेंड आपने गेंड के oxygen तेनी आपका हुआ है oxidation देट मिस्ट आप होगे oxidized अब देखिए oxidizing agent को और detail समझते हैं oxidizing agent को the substance which gives oxygen to other substance यानि मैं oxidizing agent हुना क्योंकि मैंने आपको oxygen दिया हूँ तो वो substance जो give करे oxygen को other substance को ठीक है तो यहां पर other definition भी देखते हैं the substance which gives which gives means looges oxygen या gain hydrogen अब आप कह सकते हैं कि oxidation और oxidizing agent reciprocal होता है क्यों क्योंकि oxidation में oxygen का gain होता था लेकिन oxidizing agent में oxidizing agent में oxygen का lose होता है इतना तो आसान है क्योंकि आप आपने आपका oxidation हो रहा था भी और मैं oxidizing agent हो ना तो मैं आपको oxygen दे रहा था तो मेरा तो oxygen का lose हो रहा था ना तो लेकिन आप में oxygen का gain हो रहा था तो just opposite relation है तो इसलिए अब यहां पर देखे मैंने इसलिए एक ट्रीक है यहां पर आप देखे सबसे नीचे लिखा हुआ है oxidation oxidizing agent reciprocal होता है अब इसको और डिटेल्स यहां पर यहां पर हमने कुछ diagram बनाया है देखे सोहन नाम का एक लड़का है मोहन को oxygen दिया है ठीक है अब बताइए मोहन में मोहन ने oxygen को gain किया अब मोहन oxygen को gain किया तो इसका मतलब मोहन oxygen हो गया अब जब मोहन oxygen हो गया मतलब मोहन का oxygen हो गया है क्लियर अब आपको यहां से समझ में आ चुका आगो अब आगे बढ़ते हैं अब आप देखें हाँ पर ट्रीक है अब बस आपको में बार बार बोलना हूं सिर्फ oxygen का मतलब आप याद रखिए फिर से में याद दिला देता हूं oxygen मतलब oxygen का gain या hydrogen का lose तो अब यहां पर देखें oxygen याद है तो reduction अपने आप याद होगा क्योंकि just opposite सोच लेना है कैसे reduction में होगा oxygen का loss और hydrogen का gain होगा ठीक है अब आगे देखते हैं कि अब आप पहले से जान चुके हैं कि oxidation और oxygen में reciprocal अभी आपको मैंने समझाया तो अब आप यहां से एक और relation बना लेजिए oxidation reduction का opposite होता है तो क्योंना oxidation और reduction opposite oxidation oxidizing opposite तो इसका मतलब हुआ कि जिसका reduction हो रहा होगा वो oxidizing agent हुआ होगा यानि यानि एकदम असान है आप अच्छे से समझ सकते हैं कि जो जिसका process वो agent नहीं होगा जैसे oxidation process तो वो oxidizing agent नहीं है उसी तरह से जब reduction जिसका हो रहा होगा तो वो oxidizing agent नहीं हो कि oxidizing agent होगा तो उसी तरह से जिसका oxidation होगा वो oxidizing agent नहीं हो कि वो reducing agent का लाएगा तो फिर से जो जो process होगा वो उसका agent नहीं होगा मैं सुरू में ही बता चुका हूँ कहाने से कि मैं oxidizing agent हूँ तो आपका process means आपका Oxidation हो रहा है तो अराम से सिर्फ एक Oxidation का मतलब समझ के अब आप Oxidation समझ गये तो Reduction याद है Oxidation समझ में आ गया तो Oxidating Agent याद है क्योंकि उल्टा सोच लेंगे तो हर एक चीज़ आप उल्टा सोच लेंगे तो फिर जिसका Reduction होगा वह Oxidating Agent होगा क्योंकि को डिटेजिंग एजर नहीं हो सकता है तो इस तरह से आप समझ सकते हैं अब आके देखिए अब डिटेल्स थोरा सा रिडेक्षन समझते हैं रिडेक्षन में जस्ट आपोजीट आप करने वाले हैं तो करिए इसमें गेन ऑफ हैडोजन होगा और लूज ऑफ है अक्सीजन तो बलस आफ डेकते हैं और यहां इसने मि आफ टूब में यहांप एसटेवा यहां पर हिर्जन एक भी नहीं था लेकिन प्रॉडक्स है टहर्जन आ गया है यानि आई टू ने हीरिजन को एक्सर गेन किया है तो आई टू क्या हो गया आसँ में यहां पर reduction होगा और जिसमें होगा hydrogen add वो reduced होगा तो उस तरह से अब देखिए अजेंट reducing agent नहीं होगा देखिए ओड़ेट ए लिखे हैं यह oxidizing agent होगा मैं बार-बार बोल रहा हूं कि जिसका reduction होगा जिस सब्स्टांस का reduction होगा वो reducing agent नहीं वो oxidizing agent होगा तो उलट करके सोचते रहना है अब आगे देखिए यहां पर लॉस आफ अक्सिजन से देहलाता है तो यह तो आप जान चुके हैं बट आपको इसमें यह बताएए आपको यह बताना है कि HGO oxygen lose किया तो HGO का reduction हुआ तो यह reducing agent होगा यह oxygen agent तो यह reducing agent नहीं होगा यह oxidizing agent होगा देखिए उपर में O capital O.A oxygen agent लिखे हैं तो यहां से भी समझ सकते हैं यह example देखिए H2O वाला H2O में देखिए H2 जब बना है तो oxygen loss हो गया oxygen loss हो गया तो यहां पर भी कह सकते हैं कि जब H2O product में H2 बना है तो यहां पर देखिए oxygen का loss होगा है तो यह process reduction कहलाता है अब बताइए कि H2O जब oxygen का loss किया तो यह process क्या होगा reduction होगा तो यह process क्या होगा reduction होगा तो यहां पर बताइए कि H2O कौन सा agent होगा तो जब यह substance का हो रहा है reduction reducing agent नहीं होगा यह क्या होगा oxygen agent होगा तो अब आगे बढ़िये से समझते हैं इसका definition the process in which substance gain hydrogen lose oxygen is called reduction और में थर से समझते हैं जिसका reduction होगा तो वह हो जाएगा reduced तो देखिए the process in which जो substance get reduced तो process reduction कहलाएगा सबसे नीचे example देखिए HGO HG में change हुआ है that means HGO का reduction हुआ है क्योंकि oxygen gain lose किया है तो HGO get reduced इस तरह से आपको option बना हुआ रहेगा option में आपको यह select करना है CRT में भी दिया हुआ इस टाइप का question है ना इसका मतलब agent यह कुन सा होगा तो reducing agent यह नहीं होगा यह HGO oxygen agent होगा तो इस तरह से आप आगे बढ़ सकते हैं आप आगला topic में रहेगा reducing agent यह तो ऐसे आप बढ़िया से समाझ भी चुके हैं लेकिन इसका definition देखिए क्या होगा the substance which gives deduction का उल्टा सुचिए क्योंकि डिड़क्षन जिसका होगा वो reducing agent नहीं होता है तो लट करके सुचना इसमें भी है तो reduction का उल्टा क्या होगा जिसमें oxygen gain होगा है ना तो जिसमें oxygen gain होगा तो इस तरह से भी समझ सकते हैं तो वैसे यह सबसे पहला में था कुछ समझ लेता है कि वह सबस्टांस जो hydrogen किसी और को दे oxygen agent में क्या था oxygen किसी और को देता था reducing agent वह एजेंट होगा जो oxygen कि hydrogen किसी और को देगा तो that means आप बताए reducing agent पे hydrogen का loss हो रहा होगा तो इसलिए definition में क्या होगा the substance which gives hydrogen hydrogen का loss होगा यहां गीव करेगा और गेन करेगा oxygen तो अब आप बताएं कि जिसमें oxygen गेन होता है वह उसका होता है oxidation तो जो चीजें का oxidation होगा वह reducing agent हो जाएगा अग जिस चीजें का reduction होगा वह oxygen agent हो जाएगा तो इस तरह से उलट करके आपको सोचते रहा है अब आप देखिए यहां पे भी हम मेंने समझाया सोहन ने oxygen को सच्छी सोहन ने hydrogen को loss किया है तो सोहन हो जाएगा क्या सोहन कोачeroaction को loss या नी किसी और को दिया है तो सोहन हो जाएगा reducing agent यानि है जोन देने वाला agent reducing agent हैं से आपको समझ में होगा अब आगे बढते हैं देखें जिसे redaction or reducing agent उल्टा सोच लेना है ठीक है क्योंकि deduction में hydrogen gain होता है तो जब कि डिरूशिंग जेंट लूज करता है तो इस तरह से उलट करके सोच लेना है अब हम एक्जांपल से समझते हैं एक्जांपल देखें CUO, CUO, CUO में जब CU बना है तो उस वक्ट देखें oxygen loss हो गया है क्योंकि CUO से CU बन गया है मतलब कि oxygen loss हुआ है यहाँ पर देखें लिखा हुआ है तो that means जिसमें oxygen का loss होता है उस प्रोसेस को क्या करता है? अब बताइए यह reducing agent नहीं होगा यह oxidizing agent होगा अब बताइए CUO क्या हो गया है जब CUO का reduction हो रहा था that means CUO reduced हो गया उसी तरह से यहाँ पर समझे राइट साय समझे H2 जब यहाँ पर देखें H2 oxygen gain करके H2 हो बना लिया इसका मतलब हुआ कि इसमें oxidation हुआ है अब जिसका oxidation होता है वो हो जाता है oxidized यानि H2 में oxidation हुआ है तो H2 हो जाएगा oxidized लेकिन agent oxidizing agent नहीं होकर कि यह agent कौन होगा reducing agent होगा ठीक है यहाँ तो आपको समझ में आ गया होगा तो सबसे नीचे देखें आपका trick दिया हुआ है अच्छे से आप यहाँ समझ सकते है oxidization reduction का उल्टा होता है अब oxidation direct कौन सा agent के equal होगा reducing agent के equal होगा यह जिसका oxidation हो एजेंट होगा reducing agent ठीक है क्योंकि oxidizing agent नहीं हो सकता है अब आगे बढ़ते हैं अब यहाँ दिखी redox reaction redox को reaction in which oxidation and reduction both take place simultaneously यानि वो reaction जिसमें यह दोनों reaction प्रजेंट होगा अब देखें इसको clear हम example से समझते हैं CUO CU बना है यानि CUO से oxygen loss lose हुआ है यानि oxygen lose किसमें होता है reduction में clear तो अब बताइए इसमें reduction भी हो रहा है अब H2O H2O बन गया है यानि H2O में oxygen का gain हुआ है यानि यहाँ पे देख रहे हैं oxidation हो रहा है तो एक ही reaction में आपका यह दोनों process हो रहा है ठीक है तो इसलिए हम वैसा reaction जिसमें oxidation और reduction दोनों एक साथ हो रहा हो तो हम उसको redox reaction के रूप में समझेंगे अब दुसरा example देखते है H2S sulfur के form में change हुआ है तो यहाँ पे देख रहा है कि H2S sulfur जब बना है तो उस वक्त क्या हुआ hydrogen का loss हुआ है तो यहाँ पे इसके बारे में कहेंगे कि hydrogen का loss किसमें होता है hydrogen का gain हुआ hydrogen का gain किसमें होता है reduction में होता है तो आपको समझ में आया कि एक ही reaction में oxidation भी reduction भी है यानि यह भी reduction का example है इस तरह से आपको examples पता कर लेना है कि इसमें reduction का example है next example देखते है है H2 H2O बन गया that means oxygen का gain हुआ है oxidation हुआ है O2 में H आ गया है add हो गया है gain हो गया hydrogen का that means यहां reduction हो रहा है तो एक ही reaction में दोनों reaction reduction और oxidation प्रजेंट है इसलिए यह redox reaction का example है है अब यहां पर अच्छे से समझते हैं देखिए अच्टू एच्टू में जब oxygen एड़ हुआ है तो एच्टू क्या हो गया oxidized हो गया अब आप बताइए यानि पर एच एच लिया है क्योंकि एच देखिए जब और टू प्रोड़क्ट में एच के साथ connect है यहीं कर लिया तो एच जो गेन करता है उसका क्या होता है reduction होता है और वह reduced हो गया जिसका reduction होगा तो वह substance reduced हो गया अब देखिए अब लास्ट में यहां देखिए oxidizing agent कहलाएगा क्यों क्योंकि इसका reduction हुआ है इसको दूसरे मिथर से भी समझ सकते हैं आप खुद सोचिए कि अगर यहां पे oxidation यहां से समझता है hydrogen से कि hydrogen यहां पे अगर oxidation हुआ hydrogen का तो यहां पे oxygen देने वाला यह होगा ना फिर से समझे है एचटू में जब ऑक्शिजण गेन हुआ हो गया तो गृस्टू उक्षिजण तो कोई और दिए होगा मतलब उसके बगल 2 यह दिया होगा और चिजण तो आक्शिण देने वाला यह है इसका मतलब यह fonction isn व्यम्द होगा ना तो हर्जन दिया कुन होगा यह दिया होगा ना तो हर्जन देने वाला डिदूसिंग एजेंट देख्यान लिखा हुआ है तो इस तरह से भी आप समझ सकते हैं या फिर उलट करके बार-बार आप उलट तो अभर और बोला जाए कि ऑक्षिडेशन मतलब आपको समझ में आ गय होता होगा तो इस तरह से उलट करके आपको सूच करके तुरत से आंसर बना लेने हैं यहां से क्वेशन कंफर्म आते हैं आई होप कि आपको यह समझ में आया होगा तो थैंक्यू सो मच